हाँ तो गाइस सबको इंतजार था इस वाली वीडियो का। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, एक बॉय अपने bedroom में बैठकर रामायण देख रहा है टीवी में। साथ में उसकी जो शर्ट है ना वो भगवा कलर की है, जिसमें आप देख पा रहे हो शर्ट के पीछे श्री राम लिखा है। तो इस तरह का जो वीडियो है ना इंस्टाग्राम रील पर अभी के टाइम पे बहुत ही तेज़ी से वायरल हो रहा है। मेरे पास में काफ़ी सारे लोगों का डिमांड आ रहा था भाई इस तरह का वीडियो कैसे बनाते हैं, इसका एडिटिंग लेकर आओ। तो चलिए मैं आप लोगों को एक एक स्टेप के साथ में कंप्लीट एडिटिंग बताने वाला हूँ। अब देखो सबसे पहले स्टेप में हम फोटो को क्रिएट करने वाले हैं, तो आपको अपना गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। जैसे आप अपने गूगल या फिर क्रोम ब्राउजर को ओपन करोगे, सबसे पहले आपको सर्च वाले आइकन पर क्लिक करना है। अब देखो आपको यहाँ पे जो सर्च करना है उसको थोड़ा ध्यान से देखें। जैसे कि आपको यहाँ पे लिखना है image creator for Microsoft Bing. जैसा मैंने यहाँ पे सर्च किया है ना, आप सेम टू सेम सर्च कर देना image creator for Microsoft Bing. जैसे आप सर्च करोगे आपको फर्स्ट नंबर पे ही वेबसाइट मिल जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, तो फर्स्ट वाली वेबसाइट को ओपन करना है। जैसे आप फर्स्ट नंबर की वेबसाइट को ओपन करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अगर आप इस वेबसाइट को फर्स्ट टाइम यूज कर रहे हो तो आप लोगों को यहाँ पे एक अपना अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो अकाउंट बनाना सिंपल है, आप अपना ईमेल वगैरह डालकर यहाँ पर अकाउंट को क्रिएट कर लेना। आपको यहाँ पे जो बॉक्स दिख रहा है इसमें आपको कुछ लिखना है, वो मैं आप लोगों को आगे दिखाऊंगा। सबसे पहले आप यहाँ पे देखिएगा, अगर आप इसमें फर्स्ट टाइम लॉगिन होते हुए अकाउंट बनाकर तो आप लोगों को पंद्रह बार ट्रायल का मौका दिया जाता है। मैंने यहाँ पे सात बार ट्राई कर लिया है, अभी भी आठ बार मौका है। अब देखो मुझे नेक्स्ट इमेज बनाना है। आपको जो श्री राम टी शर्ट वाला इमेज बनाना है उसमें आपको जो टेक्स्ट लिखना है वो आपको Comment बॉक्स में मिलेगा, साथ में टेलीग्राम चैनल पे भी दे दूंगा। तो Comment बॉक्स में से अगर आप उसको कॉपी नहीं कर पा रहे हो तो आप लोगों को same to same copy paste करना है, यानी कि आप अपने कीबोर्ड में टाइप कर लेना, या फिर आप टेलीग्राम से अगर आपने ज्वाइन किया है तो वहाँ से कॉपी हो जाता है। अब देखो आपने टेक्स्ट को कॉपी कर लिया है। नेक्स्ट आपको माइक्रोसॉफ्ट वेबसाइट में जाना है। अब यहाँ पर जो बॉक्स है ना, बॉक्स में आपने जो टेक्स्ट कॉपी किया है उसको यहाँ पर पेस्ट कर कर आप क्रिएट पर क्लिक कर देना। जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करोगे यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग प्रोसेस चलेगा, मैक्सिमम एक या दो मिनट तक यहाँ पर लोडिंग प्रोसेस चलेगा। उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पे इमेज बनाकर दे देता है। आपने जो भी बॉक्स में टाइप किया है ना वही वाला इमेज बनाकर देगा। जैसे कि मैंने इंग्लिश में लिखा था, हिंदी में बता रहा हूँ। एक अठारह साल का लड़का अपने bedroom में बैठकर टीवी में रामायण देख रहा है, उसकी शर्ट का कलर भगवा है, शर्ट के पीछे श्री राम लिखा है। जैसा मैंने लिखा था ना इंग्लिश में, वैसा का वैसा इन्होंने बनाकर दे दिया है। अब जो भी इमेज मुझे पसंद आ रहा है ना वो वाला मैं यहाँ पर डाउनलोड कर लेता हूँ। मैंने ऑलरेडी पहले से तीन चार इमेज डाउनलोड किया है, तो मैं जैसे कि इसको डाउनलोड करना है तो इमेज पे क्लिक करना है, थ्री डॉट पे जाके आप लोगों को डाउनलोड पे क्लिक कर कर इमेज को डाउनलोड कर लेना है। तो आपने यहाँ पे इमेज को डाउनलोड कर लिया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो ये तो नॉर्मल इमेज है, इसमें हमको कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो अगर आपका जो जैसे कि यहाँ पर बॉय जो होता है ना उसके आगे की साइड में टीवी होता है, उसमें थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन मैं हूँ ना, टेंशन मत लो। तो वीडियो एडिट करने के लिए आपको अपना alightmotion एप्लीकेशन ओपन करना है। जैसे आप alightmotion को ओपन करोगे सबसे पहले आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको इंस्टाग्राम रील वाली साइज में इसका साइज करना है, यानी कि नाइन एक टू सोलह में। बैकग्राउंड जो है ना उसमें ब्लैक कलर को सिलेक्ट कर कर आप क्रिएट प्रोजेक्ट कर देना। अब नेक्स्ट आपको प्लस पे जाना है। प्लस पे जाने के बाद आपको जाना है मीडिया वाले सेक्शन में। अब देखो आपने जो भी फोटो क्रिएट किया है ना वो वाला फोटो आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले जो नॉर्मल वाला फोटो है, जैसे कि ये वाला जो फोटो है ना उसमें टीवी जो है ना बिल्कुल जस्ट सामने रखा है, तो इसमें वीडियो क्लिप लगाने में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। लेकिन काफ़ी सारा इमेज ऐसा होता है जिसमें बॉय के सामने की साइड में टीवी लगा होता है, उसको भी एडिट करना बताऊँगा।
सबसे पहले तो आपने जो इमेज सिलेक्ट किया है ना, उसके लेयर का टाइमलाइन आप एडजस्ट कर लेना। जैसे कि आप अपना वीडियो कितने सेकंड का बनाना चाहते हो, मैं बनाना चाहता हूँ मैक्सिमम आठ सेकंड का। इसी तरीके से आप अपने अकॉर्डिंग लेयर का टाइमलाइन यहाँ पे एडजस्ट कर लेना। अब देखो आपने यहाँ पे जो फोटो ऐड किया होगा ना, अब देखो मेरा जो ये वाला जो फोटो है ना वो बिल्कुल नॉर्मल है। जैसे कि इसमें जो टीवी है ना वो जस्ट सामने है, तो इसमें क्लिप को ऐड करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आने वाली है। तो चलिए सबसे पहले आपको वीडियो क्लिप ऐड करना है, तो वीडियो के स्टार्टिंग में आना है, प्लस पे जाना है, मीडिया वाले सेक्शन में जाना है। अब देखो आपके पास में रामायण का या फिर श्री राम जी का एक वीडियो का क्लिप होना जरूरी है, जो आपको यूट्यूब पर या फिर पिंटरेस्ट एप्लीकेशन में काफ़ी सारा मिल जाता है। मैंने पिंटरेस्ट एप्लीकेशन में से हनुमान जी का एक छोटा सा वीडियो का क्लिप डाउनलोड किया है, मैक्सिमम आठ से दस सेकेंड का। तो सबसे पहले मैं उसके वॉल्यूम को ऑफ करता हूँ। अब देखो यहाँ पे जो फोटो का लेयर है ना, आपने जितने भी सेकंड का यहाँ पर लेयर का टाइमलाइन बनाया है, तो सेम उसी फोटो के अकॉर्डिंग जो आपने वीडियो का क्लिप यहाँ पे ऐड किया उसके लेयर का टाइमलाइन यहाँ पे होना चाहिए। अब आपने यहाँ पे जो वीडियो क्लिप ऐड किया है इसको आपको टीवी में लगाना है। जो आपके इमेज में छोटा सा टीवी नजर आता है ना, उसमें आप लोगों को लगाना है। तो मूव पे जाइएगा, जैसे ही आप मूव पे जाओगे अब आप लोगों को जो थर्ड वाला ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक कर कर आप टीवी को जूम आउट कर देना, छोटा कर देना। नेक्स्ट आपको रोटेट पे जाना है। जैसे आप रोटेट पे जाओगे आपको अपने टीवी के अकॉर्डिंग यहाँ पर रोटेट करना है वीडियो को। उसके बाद आपको यहाँ पे जो ऑप्शन मिलता है इस पर क्लिक करना है। अब आपको साई प्यार से जो वीडियो का क्लिप है उसको पकड़कर आप टीवी में लगा देना, यानी कि अगर बिल्कुल फिट भी नहीं हो पा रहा है तो आपको टेंशन नहीं लेना है, इसको हम बाद में एडिट करेंगे। तो अभी आप लोगों को मैक्सिमम टीवी में एडजस्ट करना है। Then आपको यहाँ से बैक आकर एडिट पे जाना है। जैसे ही आप एडिट शेप पे जाओगे अब आपको यहाँ पे X और वाई वाला ओपेसिटी मिलता है। इससे आप किसी भी वीडियो के क्लिप को लंबा या चौड़ा कर सकते हो। तो आप अपने टीवी में यहाँ पे एडजस्ट कर लेना। एडिट पे जाके आप किसी भी वीडियो क्लिप को टीवी में बहुत ही आसान तरीके से यहाँ पे एडजस्ट कर पाओगे। अब देखो आपने यहाँ पे ये वाला जो वीडियो का क्लिप था ना, इसमें तो कोई भी दिक्कत नहीं आया है। अब नेक्स्ट एडिट बता देता हूँ। जैसे कि अगर आपका जो बॉय है ना, बॉय के सामने की साइड में टीवी है, तो बॉय के सामने वीडियो क्लिप को कैसे ले जाना है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले फोटो को चेंज कर लेता हूँ। अब देखो गाइस यहाँ पर मैं जो फोटो क्लिप ऐड कर रहा हूँ ना, इसके जो सामने थोड़ा सा कॉर्नर आ रहा है टीवी का, लेकिन यहाँ पर हम टीवी को ऐड करेंगे ना, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो साफ साफ। जैसे ही मैंने यहाँ पे वीडियो क्लिप को ऐड किया तो थोड़ा सा यहाँ पे हैंड कट रहा है बॉय का, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो अब जो वीडियो क्लिप है ना उसको बॉय के जस्ट सामने कैसे ले जाना है, जैसे कि बिल्कुल कटता हुआ नजर ना आए, बिल्कुल एकदम रियल लगे। सबसे पहले तो आप वीडियो क्लिप को जो टीवी है ना उसमें एडजस्ट कर लेना, मैंने आप लोगों को आगे वीडियो में बताया था। जैसे कि आप मूव एंड एडिट शेप पे जाके आप आसान तरीके से टीवी में लगा पाओगे। अब देखो आपने जो वीडियो क्लिप टीवी में ऐड किया है, अगर उससे बॉय का थोड़ा बहुत पार्ट कट रहा है तो आप लोगों को टू फ्रंट में टीवी को कैसे करना है, उसके लिए आपको alightmotion से बैक आना है। अब आपको अपना गूगल या क्रोम ओपन करना है। जैसे आप ओपन करोगे अब आपको सर्च में जाना है। जैसे आप सर्च में जाओगे अब आपको यहाँ पे बैकग्राउंड रिमूव लिख के सर्च करना है। जैसे आप बैकग्राउंड रिमूव लिख के यहाँ पे सर्च करोगे आपके सामने फर्स्ट नंबर पे एक वेबसाइट आता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो रिमूव बैकग्राउंड। जैसे आप पहला वाला वेबसाइट ओपन करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पे जो अपलोड इमेज शो कर रहा है तो आपको सिंपल सी अपलोड इमेज पे जाना है। Then आपको यहाँ पर अपनी फाइल में से जिस भी फोटो के साथ में आप वीडियो बना रहे हो तो वो वाला इमेज फोटो आप लोगों को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा, आपके फोटो को ऑटोमेटिकली यहाँ पे पीएनजी बना देता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो।
अब जैसे ही आपका फोटो यहाँ पे पीएनजी बन जाता है, अब आपको थोड़ा नीचे देखना है, यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन है। तो इमेज को डाउनलोड कर कर आप alightmotion में जाके प्लस पे जाके मीडिया पे जाके आप जो आपने पीएनजी बनाया है वो वाला इमेज सिलेक्ट करना है। अब देखो आपने जो पीएनजी बनाया है ना उसको आप ओरिजिनल वाले के जस्ट ऊपर डुप्लीकेट लगा देना है। जैसे कि ओरिजिनल वाला तो पहले से फोटो में था, लेकिन आप लोगों को उसी के जस्ट ऊपर डुप्लीकेट पीएनजी वाला लगा देना है। तो यहाँ पर जो आपका टीवी है ना टू फ्रंट में चला जाता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो इस तरीके से आप इस वाली वीडियो को एडिट कर पाओगे। अब रहता है ऑडियो ऐड करने का काम, तो भाई वो तो आप अपने हिसाब से कर लेना, जो भी आपकी रील्स में ट्रेंडिंग में चल रहा है ना वो वाला ऑडियो आप लगा लेना। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। एंड जाने से पहले भाई वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब तो कर ही जाना। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, अपना ध्यान रखें, बाय।